नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इकतीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में governmentjob के लिए प्रिपरेशन कर रही हैं, उसके विषय में इनको जानना है। सेकंड क्वेश्चन है, आगे की जिंदगी कैसी रहेगी और क्या मुझे सरकारी नौकरी की प्राप्ति होगी। तो ये वीडियो काफी महत्वपूर्ण है। जो भी व्यक्ति governmentjob के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए तो हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं कुछ ऐसे योगों के विषय में बताऊंगा जिसको देखने से अगर वो आपके हथेली पर हो, अगर वैसी अवस्था आपके हथेली पर मौजूद हो और आपको वैसी हथेली पर दिख गई तो देखने मात्र आप सीख जाओ जो मैं अभी आपको बताने का कोशिश करूंगा, आपकी नौकरी हंड्रेड परसेंट होगी। तो ये वीडियो वाकई बहुत महत्वपूर्ण है जो भी एस्पिरेंट्स governmentjob के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, और एकदम निश्चिंत रहिए, जानकारी हंड्रेड वन परसेंट सही मिलेगी, क्योंकि मैंने बहुत सरकारी अधिकारी का हाथ देखा है और बहुत से सरकारी अधिकारी मेरे से जुड़े हुए भी हैं। उस एवज में भी मैं आपको बोल रहा हूं कि अगर मैं बताऊंगा तो चीज़ों को समझना, जो उपाय दूंगा उसको करना। और इनके भी वो प्रश्न थे, तो इनकी हथेली का जो एनालिसिस होगा वो पहले ऐसा होगा, पहले पॉजिटिविटी, सेकेंड वन नेगेटिविटी, अगर नेगेटिविटी कुछ है तो उसके रेमेडीज, तीसरा आपके को क्वेश्चंस पर चलूंगा, चौथा आपके हथेली का पूर्णता विश्लेषण करूंगा। तो आइए पॉजिटिविटी की तरफ चलते हैं, और क्वेश्चंस तो आपने सुन ही लिया। तो स्ट्रांग आपकी फेट लाइन, ये फेट लाइन काफी अच्छी, इवन दोहरी फेट लाइन हथेली पर है, एक चंद्र से गई है, एक आपकी मणिबंध से आई है, सीधी देखो यहां से, और ये कंटिन्यू आपकी जिंदगी के लास्ट तक है, ये तो बहुत अच्छी बात है। और दूसरी आपकी अभी चल रही है थर्टी वन ईयर्स की एज। अगर मैं आपकी एज को देखूं तो यहां पर से तकरीबन एक हल्की प्रोग्रेस लाइन मुझे जरूर से फील हो रही है थर्टी टू थर्टी थ्री ईयर्स के राउंड। अगर आप ठीक से देखने का प्रयास करेंगे तो यहां पर हल्की सी है। तो यहां पर आने में आप, यहां पर अभी आपकी एज चल रही है थर्टी वन की, तो थर्टी टू थर्टी थ्री में बहुत ही अच्छे प्रगति के योग बने हुए हैं, तो बहुत ही अच्छे चांसेस हैं कि आपका तरक्की हो। बस आपको करना क्या है, मेहनत करना है बहुत ज़्यादा। और उसके बाद आपकी एक सूर्य रेखा जरूर से आपके हथेली पर मौजूद है। इस केस में एक क्षेत्र से धन लाभ जरूर होता है आपकी जिंदगी पर, लेकिन नॉर्मल पद प्राप्ति के योग है, उच्च स्तरीय तो फिलहाल नहीं दिख रहे हमें। नॉर्मल लेवल पर आपकी तरक्की मिलेगी, क्लर्क लेवल के पद पर आप अभी जा पाओगे और धीरे धीरे मेहनत करने के बाद हायर, हायर पद पर भी जरूर पहुंच पाओगे। फिलहाल का जो मुझे दिख रहा है ना, गवर्नमेंट क्षेत्र से धन लाभ दिख रहा है, तो अगर आप बड़े नौकरी के लिए प्रयास कर रही हैं तो मेरा कहना मान के छोटे का भी करो। प्रमोशंस तो आपके होने ही हैं, तरक्की तो आपको मिलनी ही है, लेकिन फिलहाल के लिए ना मेरा जो एक कंसर्न है वो ये है कि सूर्य रेखा अभी बन सी रही है, बहुत अभी स्ट्रांग डार्क बनी नहीं है। ये देखो यहाँ पर से हल्की मुझे फील हो रही है, यहाँ पर से अगर आप देखने का प्रयास करोगे तो यहाँ से हल्की हल्की दिख रही है।
तो जब भी तक ये क्लियर नहीं बनेगी तब तक आपके बड़े नौकरी के तो मुश्किल है, लेकिन छोटे जॉब में होने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। अब कोई नौकरी छोटा होता है नहीं, क्योंकि आपके प्रमोशंस होते हैं और आपकी तरक्की मिलती है, आप छोटे जॉब में रह के भी आगे का तैयारी करते हो और आपको वो हो जाता है, तो वो चीज़ें होती हैं। तो मैं चाहूँगा कि अगर आप सिर्फ बड़े का प्रिपरेशन कर रही हो या फिर बड़े का फॉर्म फिलअप कर रही हो तो छोटे का भी करो, नॉर्मल लेवल का भी करो, तरक्की आपकी ज़रूर होगी। तो ये तो एक चीज़ें थी, बाकी ये पॉजिटिविटी की तरफ इशारा करा रही है। एक स्ट्रांग बुध रेखा आपके हथेली पर मौजूद है, बाकी मूलतः प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है। तो राज्यों की प्राप्ति है, जिंदगी इनकी अच्छी ही बीतती है, इसमें कोई डाउट नहीं। तो ये कुछ पॉजिटिविटी इनके हथेली पर जरूर मौजूद थी। अभी चलता हूँ नेगेटिविटी की तरफ। तो पहले नेगेटिविटी ये है, देखो आपकी एक लाइन चलेगी बृहस्पति पर, एक आपकी जीवन रेखा हो गई बहुत ज़्यादा अलग, तो ये बहुत बड़ी नेगेटिविटी होती है। इस केस में क्या होता है ना, ऐसे लोग या ऐसे महिलाएँ या ऐसे पुरुष जल्दी किसी का भी नहीं सुनते हैं। ये लोग अपने कंसेप्ट पे चलते हैं, इनके ज़िंदगी के थॉट्स अपने अलग होते हैं। और अगर इस केस में आपकी मंगल अच्छी हो जाए फिर तो बहुत गुस्सा आने वाला है, फिर तो बहुत गुस्सा आने वाला है, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है, बहुत ज़्यादा। तो ज़्यादा गुस्सा करना भी ठीक नहीं है सेहत के लिए, किसी भी अमाउंट में ज़्यादा गुस्सा करना ठीक नहीं है। एक आप इंडिपेंडेंट हो, दूसरे बृहस्पति फिंगर भी आपकी लंबी हो रही है, तीसरी यहाँ से हल्की दबाव हो रही है, ईगो हार्ट की प्रॉब्लम होती है। दिल से आप बहुत अच्छे होते हैं लेकिन बातें बहुत जल्दी जल्दी लग जाती हैं आपको, ये एक बड़ी समस्या होती है, बड़ी समस्या होती है। बातें इन लोगों को ना, मतलब क्या ही बोलूँ मैं, बहुत जल्दी इनको घर कर जाएगी इनकी बातें, और फिर उस बात को लेकर ये परेशान सी रहेंगी अपने ज़िंदगी पर। तो कहीं ना कहीं उस बात का ख्याल रखें आप। तो ये था इनके कुछ नेगेटिविटी। इसका उपाय एक और आखिरी है, हालांकि और कुछ भी ज़्यादा नहीं है, राहु लाइन भी बहुत कम है। इसका बस ये करना है कि ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, इमोशनल थोड़ी आप है तो ज़्यादा पैनिक नहीं होना, ज़्यादा परेशान नहीं होना। कोशिश करना है कि अपने आप को संयम बनाए रखे अपने आप के ऊपर, और साथ ही साथ दूसरे की बातें सुना भी करे। सब आपके हितैषी ना हो ये कोई ज़रूरी नहीं है, और ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि सब आपके हितैषी हों। तो इस केस में एक और आखिरी उपाय कि लॉजिकल तरीके से ज़िंदगी को जियो, सही तरीके से जियो, ना तो ज़्यादा उम्मीद रखो किसी से जो कि आपका दिल टूटे, और ना ही किसी के लिए इतना कर दो कि वो भी आपका दिल तोड़ दे। समझ पा रही है ना? तो एक हेल्दी रिलेशन आपका बनना चाहिए और ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि आपकी जो है ना इमोशनल नेचर बहुत ज़्यादा अच्छी है आपकी हथेली पर। ऐसे व्यक्ति इमोशनली रहते हैं, कभी तो किसी का सुनते नहीं, कभी जिसके लिए इतना करना कर देते हैं जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं रहती, कभी किसी का ये सुनते नहीं, कभी किसी के लिए बहुत ज़्यादा कर देते हैं जिसकी वजह से दुख होता है। तो वो थोड़ा सा आप मत करो, बाकी तो ठीक है, बाकी और कोई नेगेटिविटी नहीं है। और ज़्यादा सोचिए मत, ज़्यादा गुस्सा मत करिए। इसके लिए बहुत आप आराम से इसको नियंत्रण कर सकते हैं, किसी प्रकार की रेमेडीज़ करने की आवश्यकता नहीं है। अब ज़बरदस्ती का रेमेडी करा के क्या हो रहा है, ये अच्छी बात थोड़ी होती है, तो कोई कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये इनके नेगेटिविटी थे। अभी चलता हूँ मैं प्रश्न की तरफ, जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि अगर आपके हथेली पर ऐसी अवस्था बनी होगी तो आपको भी सरकारी क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देख लेना, समझ लेना।
तो सबसे पहले तो देखो अपने प्लैनेट्स के स्ट्रेंथ को, इनका भी प्रश्न था तो इनके प्रश्न का भी मैं उत्तर कर रहा हूँ। तो आपके सारे प्लैनेट्स में मूलतः प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ होने चाहिए। स्ट्रेंथ मीन्स कि ये गद्यदार अवस्था में हो और जो व्यक्ति प्लैनेट्स को नहीं देख रहा है तो वो एक गलती बात है। तो आप प्लैनेट्स को जरूर देखिए, बिना प्लैनेट्स के आप ज़िंदगी पर आगे नहीं बढ़ पाएंगे, बिना ग्रहों में स्ट्रेंथ के आप ज़िंदगी पर कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो प्लैनेट्स आपकी अच्छी कंडीशन में होनी चाहिए, कम से कम उभार लिए हुए कंडीशन में ज़रूर हो। मैक्सिमम प्लैनेट्स आपके आठ नौ नौ प्लैनेट्स रहते हैं ना, तो मैक्सिमम में तीन चार तो मैक्सिमम पाँच कह लो, सात कह लो, मतलब मिनिमम चार तो अच्छे होने ही चाहिए, चार तो अच्छे होने ही चाहिए। उसके बाद देखो तो आपकी फेट लाइन, आपकी स्ट्रांग फेट लाइन आपकी अगर सैटर्न से चली है, आपके सॉरी आपके अगर मणिबंध से चलकर सैटर्न तक गई है तो बहुत ही अच्छी बात है, ये तो बहुत उम्दा स्थिति होती है। लेकिन फेट लाइन के स्ट्रेंथ को ज़रूर से आप देख लें, यहाँ पर से पतली होनी ज़रूरी है, नहीं पतली होगी तो फिर मज़ा नहीं है, फिर इसका कोई फल आपके ज़िंदगी पर नहीं आता। दूसरा, कुछ लोग बोल सकते हैं गुरुजी मैं मैंने तो जॉब नहीं होना, क्यों नहीं होना भाई? क्योंकि आपकी मेरी हथेली पर ना मेरे फेट लाइन छत्तीसवें साल से सक्रिय हुई है। कोई बात नहीं, आप देख लो कि आपकी सूर्य रेखा कितनी अच्छी है। अगर आपकी सूर्य रेखा एक्सटेंड कर गई और इस लेवल से पार कर गई ना, तो समझ लो आपकी नौकरी हो जाएगी, कंफर्म हो जाएगी। लेकिन मध्यम पद, बहुत अच्छा पद नहीं मिलेगा, उच्च स्तरीय पद नहीं मिलेगा, नॉर्मल नॉर्मल पद आपको ज़रूर से मिलेगा। और यही समझ लो आप नॉर्मल पद में क्लर्क लेवल के नौकरी पे आप जरूर पहुंच पाओगे। अब कुछ लोग मुझे कह सकते हैं कि मेरे हाथ पर तो गुरुजी भाग्य रेखा है ही नहीं, कहाँ से तरक्की होगी हमारी? तो ऐसा भी कोई बात नहीं कि आपकी तरक्की नहीं होगी। अगर आपके प्लैनेट्स में अच्छे स्ट्रेंथ हुए, आपकी सूर्य रेखा अच्छी हुई, आपके जीवन रेखा में प्रोग्रेस लाइन हुआ, तरक्की क्यों नहीं होगी? जरूर होगी आपकी तरक्की। लक लिख के ले लो आप, तरक्की होगी आपकी, लिख के ले लो आप, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। और तीसरा व्यक्ति मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं कि गुरुजी ये बताइए आप कि मेरी तो भाग्य रेखा भी है, मेरी सूर्य रेखा भी है और मेरी हथेली पर प्रोग्रेस लाइन भी है, फिर भी मेरी नौकरी नहीं हुई। ये तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपने पूछ लिया, मतलब मैं बहुत खुश हुआ इस क्वेश्चन से। अगर इस आपके मन में ये क्वेश्चंस आएंगे तो, तो उस लाइंस को ठीक से देखिए, उसमें स्ट्रेंथ नहीं होगा, टूटी फूटी होगी, मोटी होगी, धूमिल होगी, ऐसी वाली होगी। उस अगर वो चमाकेदार हुई, धमाकेदार हुई, तो फिर आप प्रयास करो, एक बार नहीं होगा, दो बार नहीं होगा, तीन बार नहीं होगा, चौथे बार में कोई नहीं काट सकता आपका नौकरी, लेकिन प्रयास करना जरूरी है। अब इसके उपरांत कुछ और भी अवस्थाएं बनती है। आपके जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन होना कंपलसरी तो बहुत केसेस में नहीं है, लेकिन हो तो बहुत ही अच्छा बात है। तो जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन की भी इंपॉर्टेंस बहुत जरूरी है और वो होनी भी चाहिए आपके हथेली पर। तो चलिए, ये कुछ नॉर्म नॉर्म्स थे जो रहने से सरकारी नौकरी होती है। इसके अलावा भी बहुत से नॉर्म्स होते हैं, बहुत सी ऐसे ऐसे हथेली मैंने देखी है ना जो एकदम फ्लैट बृहस्पति, फ्लैट सूर्य, फिर भी वो सरकारी नौकरी में है, कमा रहे आज तीस हज़ार चालीस हज़ार रुपये मंथली। तो देखो बहुत सी चीज़ें होती है, एक चीज़ नहीं होता। समय समय पर मैं बताता रहूँगा, हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए बस।
तो चलिए अभी इनके प्रश्न की तरफ चलते हैं। इनका भी प्रश्न वही था, देखो इनके प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है जो मैंने अभी समझाने का कोशिश कर रहा था आपको, तो सारे प्लैनेट्स में इनके स्ट्रेंथ है, ये बहुत अच्छी बात है। सेकंड वन देखो तो एक प्रोग्रेस है इनके बत्तीसवें साल में मुझे जरूर से लग रही है, थर्टी टू ईयर्स में, यहाँ पर से देखो कंप्लीटली ये वाली, तो यहाँ पर से तरक्की होने के बहुत ही अच्छे चांसेस है और आपकी फेट लाइन भी काफ़ी सक्रिय है और सूर्य रेखा भी आपकी अच्छी, तो बस छोटे जॉब का भी आप तैयारी करो, बाकी तो तैयारी क्या आप फॉर्म फिलअप करो, बाकी तो आप एग्जामिनेशन में बैठ ही रही हो, बड़े का भी बैठो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप बड़े में मत बैठो, लेकिन अपने से थोड़ा छोटा भी दिया करो, अच्छा रहेगा। ये आपको कामयाबी दिलाने में बहुत ही अच्छी तरीके से कारगर है। तो ये तरक्की का योग है आपके आने वाले एक दो साल के अंदर, बस आपको अब डेडिकेशन से प्रयास करना है, डेडिकेशन से मेहनत करना है, चांसेस बहुत ही अच्छे बन रहे हैं। तो अभी एक और क्वेश्चन था, आगे की जिंदगी कैसी रहेगी? देखो मस्त रहेगी आपकी जिंदगी, बत्तीस साल से तरक्की है, फिर आगे भी आपकी लाइंस बनी हुई है। ये पिक जो है ना इन्होंने ऐसा दिया है ना कि मुझे लाइंस जो है ना ढूँढने पड़ रहे हैं, तो ये आगे भी इनकी तरक्की के योग जरूर आपके तले पर है। एक दिक्कत आपके थर्टी सिक्स ईयर में है, तो थर्टी सिक्स ईयर में एक नॉमिनल राहु लाइन का कट्स है, इस केस में थोड़ा सा आप संभल जाना, पार्टिकुलरली इस एज में, इस एज में आपको संभलना है। उपाय वही जनरल उपाय है, आप बस अपने ऊपर ध्यान दीजिए, शनि मंदिर जाके माथा टेक लीजिए या महादेव को जल दे दीजिए, इसके उपरांत कुछ करने की आपको आवश्यकता नहीं है। फालतू के मगजमारी में पड़ के कोई फायदा नहीं है। कहने के लिए सौ उपाय हैं राहु रेखा के, सौ उपाय हैं, और वो उपाय अगर मैं आपको देने लगूँ तो वो आप भी पढ़ सकते हैं ना, तो जो इफेक्टिव है वही मैं आपको देता हूँ। बहुत से उपाय कर सकते हो इसके रिगार्डिंग आप, लेकिन फ़ायदा जिससे आएगा वो करो ना, क्यों फालतू में मगजमारी करना। तो छत्तीस साल से आपकी राहु रेखा आपके हथेली पर मौजूद है, यहाँ पर से थोड़ा सा आप ये कर लो, अभी से स्टार्ट कर लो, बाकी आगे की ज़िंदगी मस्त है। एक बड़ी तरक्की आपकी ज़िंदगी पर पैंतालीसवें साल में है, फोर्टी फाइव ईयर्स में एक बड़ी तरक्की के योग से बन रहे हैं। फिर उसके बाद ज़िंदगी मस्त है और कुछ आगे आपकी तकरीबन साठवें वर्ष में, उसके बाद ज़िंदगी देखो कैसी है, स्ट्रांग आपकी जीवन रेखा चल रही है। वहीं पर से एक आपकी ब्रांचेस है जो कि तकरीबन आपके पचपनवें साल में एक बड़े यात्रा की तरफ परिचय करा रही है। बाकी स्ट्रांग जीवन रेखा, जिंदगी मस्त बीतेगी, कोई राहु लाइन नहीं है तो ब्लेस्ड है आप भगवान से, क्या चाहिए अब आपको जिंदगी पर। मतलब जिंदगी सुकून में ही लोग बिताते हैं, ज़्यादा डाउनफॉल नहीं होता लाइफ पर, और धीरे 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 करके ये आगे ही बढ़ते हैं। पैंतालीसवें में तरक्की है, अगर आपने प्रयास कर लिया सार्थक रूप से तो आपकी नौकरी के प्राप्ति के योग भी आपके हथेली पर है। तो ये कुछ इनके क्वेश्चंस थे जिसका मैंने अभी उत्तर करा। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, तो वीडियो काफी महत्वपूर्ण, देखे सीखे समझे। स्क्वायर स्पाम है, व्यक्ति बड़े जिद्दी किस्म के होते हैं, मतलब ऐसा है ना कि ऐसे लोग तरक्की जरूर से करते हैं अपने लाइफ पर, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है, तरक्की तो होनी है आपकी। और मूलतः सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ तो व्यक्ति के राज्यों की कारक हथेली है। पचपन परसेंट के राउंड इनके जीवन पर फल भी आ रहा है, मतलब जिंदगी अच्छी बीतती है आपकी, ये समझ लो आप। गुलाबी है, धन को अट्रैक्ट तो करती ही करती है, पैसे तो आते ही आते हैं आपके पास है। और थंब स्ट्रांग व्यक्तित्व, मतलब आप अधिकारी बनने के लिए एलिजिबल हो, लेकिन थोड़े ना आपके लाइंस मार खा रहे हैं यहाँ पर। फिर भी मैंने बोला कि आप प्रयास करो, हिम्मत मत हारो, छोटे का भी कर लो, अभी बाद में प्रमोशंस तो होने ही है।
बाकी एक यवाकृति है, जब भी सपोर्ट की आपको आवश्यकता पड़ेगी मिल जानी है। आपकी इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति भी शानदार है। डिजायर्स के बहुत ही अच्छे योग, व्यक्ति बहुत डिजायरेबल होते हैं। सेकंड फेलेंज का बड़ा होना ही इस चीज़ का परिचय कराता है। जितना बड़ा सेकंड फेलेंज वो इस चीज़ का परिचय कराता है कि इंसान अच्छे पद पर आसीन हो सकते हैं। इंसान में मैनेजिंग क्वालिटी रहती है, इंसान एक संस्थान को चला सकते हैं, इंसान मैनेज कर सकते हैं, वो बहुत ही अच्छी कैपेसिटी आपके अंदर है। और ज़बरदस्त आपकी थंब व्यक्तित्व बहुत शानदार है, झुकने वाली पर्सनालिटी आपकी नहीं है, एकदम नहीं। और थोड़ा मैं चाहूँगा थोड़ा लचीला आप बनो, अच्छा रहेगा आपके घर के लिए भी। समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी है, ऐसे महिलाएँ बहुत ज़्यादा समझदार होती हैं, अपने कार्य को बड़े समझदारी से करना पसंद करती है। ये इनके एक इनर मानसिकता है और इस मानसिकता में ये बहुत ही अव्वल है। मान के चल लो कि कोई भी चीज़ को समझदारी से करना, वो ये परिचय कराता है कि आप कितने आगे जाओगे ज़िंदगी पर। तो ये तो एक बहुत अच्छी चीज़ है। बाकी देखो खई लाइन्स आपके हथेली पर मौजूद है। इस केस में क्या होता है, इंसान बहुत अच्छे होते हैं दिल से। थोड़े इंट्रोवर्ट के लाइन्स है, हॉरिजॉन्टल लाइन्स ना थोड़ी सी नेगेटिविटी दर्शाती हैं इस केस में कि ऐसे मतलब व्यक्ति क्या होता है ना, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं करते, सेलेक्टेड फ्रेंड होते हैं आपके। और आपकी अगर भावना की मैं बात करूँ ना इस केस में, तो ऐसे इंसान दिल से अच्छे हैं नो डाउट, लेकिन जल्दी किसी से इन्वॉल्व नहीं होते। होते तो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, नहीं होते तो नहीं ही होते। तो वो वाली एक प्रॉब्लम है ना, वो थोड़ा सा कंट्रोल करने की बात है। बाकी तो ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं होगी आपकी ज़िंदगी पर, थोड़ा हर्ट होंगी आप और कुछ नहीं होगा। बृहस्पति फिंगर लंबी है आपकी, यहाँ पर से हल्की दबाव है, तो ये ईगो वाली प्रॉब्लम तो दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति को एक ईगो स्टिक वाली प्रॉब्लम होती है, मतलब ईगो ये मत कहो, घमंडी नहीं कह सकते। इस केस में हम ये कह सकते हैं कि बातें बहुत जल्दी बुरी लग जाती है। तो ठीक है, इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, ज़्यादा ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। बाकी ये इससे आपको ही घटा है, आप अपना ब्लड प्रेशर हाई करा के क्या करोगे ये बताओ। तो अपना घटा करके क्या फ़ायदा। बातें किसी ने कहा, किस फ्रस्ट्रेशन में कहा, वो क्या कहना चाह रहे हैं, उसके घर में क्या बीत रही थी। बहुत से लोग बहुत सी बातें करते हैं, अपने फ्रस्ट्रेशन में कर देते हैं। अब सबकी बातें बुरी मानने लगो तो कैसे सर्वाइव कर पाओगी। बाकी धार्मिक आस्था अच्छी है, आपकी ज़िंदगी पर सन सैटर्न की अटैचमेंट है, तो व्यक्ति बड़े कैलकुलेटिव तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं। और आपकी सन फिंगर लंबी है, इस केस में बहुत हिम्मती हैं आप, और हाइट बड़ा अच्छा है, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है आपकी। ऐसे व्यक्ति बहुत समझदार होते हैं, टैलेंटेड भी होते हैं, किसी ना किसी टैलेंट से अपनी ज़िंदगी पर आगे ज़रूर बढ़ते हैं। बुध फिंगर तकरीबन फर्स्ट फैलेंस तक है, तो व्यक्ति अपने कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल है, अपनी भावनाओं को दूसरे के समक्ष ज़रूर से रख पाते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। अभी चलते हैं आगे, तो इनकी बृहस्पति, तो बृहस्पति इनकी ठीक है, अच्छी है। ये लाइंस थोड़ी सी ना क्या होते हैं ना, रिश्ते में हल्की फुल्की खट खटास को इंडिकेट करती है पारिवारिक मामले में। बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है इससे, बाकी बहुत इंडिपेंडेंट है, थोड़ा बातें सुन भी लिया करिए कभी कभी। बाकी ठीक है, आपकी अवस्था अच्छी है तली पर। और कुछ एक स्क्वायर यहाँ पर से बड़ा सा दिख रहा है हमें, फिलहाल तो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अगर ये बनेगा तो बेनिफिट कराएगा। बाकी परोपकार के बहुत अच्छे लाइन्स हैं, इंसान बड़े धार्मिक आस्था, बड़े परोपकारी होते हैं। और बृहस्पति अच्छे कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाएंगे, ज्ञानी पर्सन है आप, चीज़ों को समझने की क्षमता आप में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है।
यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती, और दूसरी आपकी एक रेखा जा रही है आपके सूर्य की तरफ, तो थोड़े घर से दूर की यात्रा है, हालांकि विदेश तो इस केस में नहीं, लेकिन घर से दूर की यात्राएं के योग है, जहां आपका नेटिव प्लेस है वहां से दूर का वास करो, तरक्की करो, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। और भाग्य रेखा आपकी अच्छी खासी आपके हथेली पर मौजूद है, जीवन के लास्ट तक भी भाग्य रेखा के रिगार्डिंग परेशानी नहीं है आपको। फिर देखिए लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत ही अच्छी बनी हुई, इंसान बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, अपने कार्य को बड़े समझदारी के तहत करते हैं, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है। आपकी पैतृक संपत्ति या पति की संपत्ति का अच्छा साथ, एक सूर्य रेखा अच्छी, वन दो सूर्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद। इस केस में क्या होती है ना, इंसान बहुत टैलेंटेड होते हैं, अपने कार्य को बहुत ही ईमानदारी टैलेंट से करते हैं, और साथ साथ एक नौकरी प्राप्त के लिए तो बहुत ही अच्छी अवस्था बनी हुई है। और तकरीबन छत्तीसवें वर्ष के बाद आपके मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग डेवलप कर रहे हैं, फिलहाल तो इसमें ताकत नहीं है, अगर इसमें स्ट्रेंथ आता है तो ये बहुत अच्छा प्रॉपर्टी का सुख देगा आपको। फिलहाल स्ट्रेंथ आने में भी थोड़ी सी समय है इस केस में। सूर्य काफ़ी अच्छी है तो बहुत आप मतलब समझदार व्यक्ति हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। और सरकारी क्षेत्र से धन लाभ कराती है, बुद्धि अच्छी है तो ऐसी महिलाएं घर के लिए कार्य करने वाली होती हैं। सन मरकरी बढ़िया है तो इस केस में समझ लो कि बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली आप महिला हैं। और स्ट्रांग दो लाइंस मतलब समझदारी भी बहुत ही अच्छी है, चाहे वो घर संभालने को लेके हो या व्यापार संभालने को लेके हो, जबरदस्त है। मंगल तो ठीक मध्यम स्तरीय है तो ऐसे एनर्जेटिक रहेंगी आप, लेकिन हल्की फुल्की क्या होता है ना इस केस में इंसान कभी कभार स्वास्थ्य से परेशान रहते हैं, थोड़ी पेट की समस्या से। बाकी आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, प्रायः ज़िंदगी में अच्छी रहेगी, लेकिन अगर थोड़ी लापरवाही होगी तो ज़्यादा परेशान हो सकते हैं। इस केस में थोड़ा इंसान जो होते हैं ना अंदर से थोड़ी कमज़ोर से हो सकते हैं, कभी कभार स्वास्थ्य की हल्की फुल्की परेशानी चल सकती है, हालांकि बहुत ज़्यादा नहीं चलेगी क्योंकि राहु लाइन नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा अपना केयर करना। बाकी हिम्मती तो आप गजब की हो, लॉजिकल हो, आज दीर्घायु तो हो ही। चंद्रमा अच्छी है तो इंसान क्या होता है, पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है, कुछ यात्रा के लाइन से जो कि नॉमिनल है, बाकी यहाँ पर से भी कुछ यात्रा के लाइन जरूर बन रहे हैं, तो घर से दूर का यात्रा आपके होने के बहुत ही अच्छे चांसेस। चंद्रमा अच्छा है तो इंसान बहुत अच्छे हैं, पैसे की फ्लो जिंदगी पर जरूर से बनी रहती है इस केस में, जरूर से। फिर देखिए यहाँ पर से आपकी केतु पर्वत पे एक फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन यहाँ आपकी एक बुद्ध रेखा के साथ भी है, तो व्यापार करने में धनलाभ को दर्शा रही है ये। अगर आप व्यापार करो तो ये बुद्ध रेखा आपकी जा रही है कहाँ पर, ये आपकी मंगल पे जा रही है, तो जमीन जायदाद से धन लाभ के योग बनते हैं। एक मनी ट्रायंगल बनाई हुई है, एक मनी ट्रायंगल ही है छोटी सी, तो पैसे जमा करने वाली महिलाएं आप फिश के साथ है, तो आकस्मिक धन लाभ को दर्शाती है। अगर व्यापार करो तो उस केस में कम इन्वेस्टमेंट में ज्यादा बेनिफिट आपको जरूर से हो सकता है, जरूर से। शुक्र आपका मध्यम स्तरीय है, ऐसे जिंदगी तो अच्छी बीतती है, लेकिन नॉमिनल स्ट्रेस के लाइंस थे जो कि नॉमिनल स्ट्रेस रहे होंगे, मानसिक स्ट्रेस कह लो, थोड़ी सुस्त प्रवृत्ति के इंसान कह लो। तो इस केस में क्या होता है ना, आपको उपाय तो करने की आवश्यकता नहीं, हालांकि आपके पाम के स्ट्रेंथ के हिसाब से शुक्र मध्यम है, तो मध्यम शुक्र में भी लाइफ में टेंशन नहीं होता, पॉजिटिविटी बहुत ही अच्छी है शुक्र पर। इस केस में क्या होता है, इंसान बहुत पॉजिटिविटी लेके आया है शुक्र पर्वत पर, अच्छे लग्जरी का सुख मिलता है, लेकिन मध्यम स्तरीय ही रहता है, दो लाइन्स है। शुक्र में नॉर्मल कंडीशन है, बाकी कुछ स्क्वायर आपके मौजूद हैं। इस केस में क्या होता है ना, इंसान को लग्जरी का सुख मिलता है, कुछ नेगेटिविटी को दूर करने में सहायक है स्क्वायर, और शुक्र मध्यम है तो थोड़ी स्वस्थ सुस्त प्रवृत्ति की आप हो सकती हैं, कह सकते हैं कि थोड़े इंसान थोड़ा सा लेजीनेस इनमें आ सकता है।
तो थोड़ा सा इसको ठीक करिए आप, बाकी शुक्र बढ़िया, लाइफ अच्छी रहेगी आपकी, कोई टेंशन नहीं है। मनी मैनेजमेंट के अच्छे योग है, बाकी कुछ हल्की फुल्की फैमिली स्ट्रेस के लाइन्स हैं। हालांकि शुक्र इस पाम के हिसाब से तो मध्यम स्तरीय है, लेकिन बहुत बोल्ड नहीं है। तो हालांकि मध्यम में रहे या बोल्ड रहे, जिंदगी आपकी अच्छी बीतती है, बहुत अच्छा रहे तो जिंदगी बड़ी अच्छी बीतती है, मध्यम रहे तो मध्यम स्तरीय बीतती है। बाकी आपकी स्ट्रांग मंगल रेखा आपके हथेली पर मौजूद। इस केस में क्या होता है ना, आयु दीर्घायु, राहु रेखा नहीं है, ये तो मस्त है। मंगल पर्वत क्या गजब का है, पराक्रमी तो जबरदस्त है आप, जबरदस्त पराक्रमी महिला है आप। और फिर देखिए एक स्टार बन रहा है तो प्रॉपर्टीज अच्छा सुख अच्छे घर का आपको प्राप्त होगा, अच्छे घर के सुख मिलेंगे आपको। यहाँ से भी एक दो दो स्टार आपके मंगल पर मौजूद है, तो बहुत अच्छी बात है। बाकी के स्क्वायर भी है, बाकी मंगल रेखा बहुत अच्छी है, तो प्रॉपर्टी का अच्छा सुख मिलेगा। और जीवन रेखा स्पष्ट है, जिसको मैंने समझाई दिया है, जीवन रेखा के अकॉर्डिंगली आपकी आयु दीर्घायु बताई जा रही है। यहाँ से एक बड़ी तरक्की पैंतालीसवें में, बत्तीसवें वर्ष में भी तरक्की है, बस प्रयास करना मत छोड़ना आप। आपकी माइंड रेखा अलग है तो थोड़ा सा क्या होता है ना, प्रारंभिक समय स्ट्रगल्स भी रहते हैं, जल्दी किसी का सुनते भी नहीं है, जल्दी गुस्सा भी आ जाता है। हालांकि ये प्रॉब्लम्स आपकी कंप्लीटली तीस वर्ष के बाद तो खत्म सी हो जानी है, अब उसके बाद की माइंड रेखा अच्छी है। हार्ट लाइन में भी प्रारंभिक समय में स्ट्रगल्स रहा है, स्ट्रगल मतलब इमोशनली कुछ धक्का लगा होगा अट्ठारह वर्ष से लेकर पच्चीसवें वर्ष तक। पच्चीसवें वर्ष के बाद तो चीज़ें स्मूथ थी, नॉर्मल थी। परिवार से आप देखो ये लाइन्स जो है ना, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, तो ऐसे व्यक्ति परिवार का सम्मान करने वाले, रूटीन को फॉलो करने वाले होते हैं। बैलेंसिंग डिस्टेंस बहुत अच्छी है, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त महिला है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो माइंड रेखा लाइन अच्छी है, थोड़ी इमोशनल है, ये इसका थोड़ा केयर करना। बाकी यहाँ से एक देखो तो स्ट्रांग मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग बन रहे हैं फिलहाल अभी डेवलपिंग स्टेज में। बाकी भाग्य रेखा आपकी शानदार थी, बचपन से ही अच्छी थी, अच्छे घर से होंगे, अच्छे घर में शादी हुई होगी और जिंदगी भी आपकी अच्छी ही बीत जाएगी, नो डाउट। ये देखो भाग्य रेखा के ब्रांच है बिना किसी राहु लाइन के। सबसे खूबसूरत चीज क्या है ना इस हथेली पर, बिना किसी राहु लाइन के भाग्य रेखा है, एक सूर्य रेखा है तो जॉब प्राप्ति के योग है, मंग एक बुध रेखा बन रही है तो आगे चल के आप अगर व्यापार करो तो धन लाभ कमाओगे आप जमीन से जुड़ा हुआ कार्य में। और आपकी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग फिलहाल डेवलप कर रहे हैं, फिलहाल तो अभी बने नहीं है, ये बनेंगे तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट कराएंगे आपको, बहुत ज़्यादा। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।